यात्राएँ हमारे अनुभव संसार को समृद्ध करने के लिए बहुत ज़रूरी होती हैं, लेकिन कई बार वक्त के कारण हम यात्राएँ नहीं कर पाते हैं। तमाम तरह की हमारी व्यस्तताएँ होती हैं, हम अपनी मसरूफियात में रहते हैं जिसकी वजह से यात्राएँ हम टालते रहते हैं और जीवन को एक महत्वपूर्ण अनुभव से वंचित किए देते हैं। लेकिन यात्राएँ हमारे जीवन में नए रंग भरती हैं, हमारे जीवन में उत्साह भरती हैं और यात्राएँ हमें तरोताज़ा होकर के वापस काम पर लौटने में मदद करती हैं। यात्राओं के बहुत सारे फ़ायदे हैं, लेकिन यात्राएँ करना इतना आसान नहीं होता है। यात्राओं के लिए तमाम तरह की तैयारियाँ करनी होती है और ख़ास करके अगर एक महिला यात्रा करे और वो भी अकेली यानी सोलो ट्रैवलर के तौर पर, तो भारत में ये चुनौतीपूर्ण हो जाता है। अब कितनी चुनौतियाँ हैं हम जाने की कोशिश करेंगे, क्योंकि आज स्टूडियो में हमारे साथ में मुक्ता व्यास हैं। आप सोलो ट्रैवलर हैं और इसके अलावा आप एक फूड कंपनी भी चलाती हैं। हिंदी की अध्यापिका आप रही हैं, कई वर्षों तक आपने हिंदी पढ़ाया है, लेकिन इस साल सिर्फ इसलिए आपने अपना जॉब छोड़ दिया ताकि यात्राएँ कर सकें। यानी मूल रूप से हम कह सकते हैं कि आप सोलो ट्रैवलर हैं, यायावर हैं, यात्री हैं। मुक्ता जी, बहुत बहुत स्वागत आपका।
जी, धन्यवाद।
आप अपना परिचय, मैंने जो आपका संक्षिप्त परिचय दिया उसके अलावा आप क्या कहलवाना पसंद करेंगी? आप किस तरह से अपने आप को अ, याद रखना या परिचय देना पसंद करते हैं?
जी, वैसे तो बहुत सारे परिचय अ, बन सकते हैं, लेकिन मैं अपने आप को सिर्फ़ एक ट्रैवलर, सिर्फ़ एक यात्री के रूप में ही जाने जाना जाना पसंद करती हूँ। अब मेरा उद्देश्य यही है कि मैं ज़्यादा से ज़्यादा यात्राएँ करूँ और उसके बारे में लिखूँ भी, बताऊँ भी, ताकि यात्राओं का और ख़ासकर महिलाओं की यात्राओं का जो एक सिलसिला है, वो आगे बढ़े।
अगर हम महिलाओं में सोलो ट्रैवलर की बात करें तो भारत में अभी इस वक्त बहुत सारे ऐसे ट्रैवल ब्लॉगर हैं जो अपनी यात्राओं के बारे में लिखते हैं या लोगों को बताते हैं और उनमें बहुत सारी महिलाएँ भी हैं।
जी। जी।
तो आपके अलावा और कौन-कौन मुख्य नाम हैं?
मैं जिस यात्रा समूह से जुड़ी हूँ, उसमें मैं कई महिलाओं को देखती हूँ। वो अपनी यात्राएँ खुद उसकी योजना बनाती हैं, खुद आ, सारी तैयारी खुद अकेले करती हैं और यात्राओं को पूरा एक सफल स्वरूप देकर वापस लौट आती हैं। कायनात काजी मैम को मैं जानती हूँ, उनको मैं फॉलो भी करती हूँ। इसके अलावा अनुराधा बेनीवाल का नाम हम सबने सुना है, मैं उनसे बहुत प्रेरित हूँ। और मेरे साथ में मीता बख्शी हैं मैम, इसके अलावा प्रज्ञा सिंह है, माधवी गौतम जी हैं, दीप्ति मुसाफिर हैं। ये सब मेरी फ्रेंड्स भी हैं और मैं देखा जाए तो इन सबसे प्रेरित भी हूँ।
मुक्ता जी, आपने जिन लोगों के नाम लिए उनमें कुछ नाम ऐसे भी हैं, कायनात काजी जो लगातार कॉलम लिखती हैं और अनुराधा बेनीवाल की दो पुस्तकें आ चुकी हैं, अभी ताज़ा उनकी किताब आई है लोग जो मुझ में रह गए।
जी। जी। लोग जो मुझमें रह गए।
तो आ, क्या आपका भी इस तरह का प्लान है कि आप अपनी यात्राओं को एक सकेर करके उनकी यादों को सहेज करके पुस्तक का रूप दें?
बिल्कुल, चाहे पुस्तक चाहे किसी भी रूप में, हाँ, लेकिन मैं यात्राओं के बारे में बताना चाहूँगी। यात्राएँ स्वांतः सुखाय तो होती ही हैं, लेकिन अगर मैं आके अपने अनुभव सबके बीच में बांटूं तो हो सकता है किसी का यात्राओं का जो एक दबा हुआ स्वप्न है वो भी इससे साकार हो सके।
मुक्ता जी, एक चीज़ है कि भारत में लोग जो यात्राएँ करते हैं, सालाना प्लान बनाते हैं, छुट्टियों में वैकेशन के दौरान बनाते हैं, उसमें ट्रैवल कंपनीज़ की मदद लेते हैं और एक पैकेज में यात्राएँ करके आ जाते हैं और अपने आप को सफल यात्री की तरह महसूस करते हैं। आप क्या कुछ इससे अलग सोचती हैं?
जी, मैं पैकेज के वैसे पक्ष में नहीं हूँ।
हम्म हम्म।
उसके कई कारण हैं। पैकेज मैं मानती हूँ कि उन लोगों के लिए है जिनके पास किसी तरह का कोई आर्थ जिनकी कोई आर्थिक सीमाएँ नहीं हैं और वो अपनी यात्रा को बहुत ही आरामदेह तरीके से करना चाहते हैं।
लेकिन अगर आरामदेह यात्रा हो जाए, जैसे आप भी यात्रा करती हैं और आरामदेह यात्रा हो जाए, तो इसमें बुराई क्या है? आप ये मानती हैं कि अगर आप खुद प्लान करते हैं तो यात्रा आरामदेह भी हो सकती है, एक्सप्लोरिंग भी हो सकती है और वो बहुत ज़्यादा फुलफिलिंग भी हो सकती है?
मैं मानती हूँ कि अगर मैं खुद योजना बनाती हूँ तो उसमें मैं कई ऐसी चीज़ें शामिल कर पाती हूँ जो हो सकता है एक पैकेज देने वाला एजेंट मुझे ना दे पाए। जैसे मैं अगर बात करूँ हाल ही की मेरी वाराणसी यात्रा की, वहाँ मुझे मुंशी प्रेमचंद के घर जाने का विचार था। मैं शहनाई वादक भारत रत्न उस्ताद बिस्मिल्लाह खां के घर जाना चाहती थी। इन दोनों जगहों पर मैं गई, दो दो तीन तीन घंटे रुकी। ये सब मुझे नहीं लगता कि कोई भी ट्रैवल एजेंट मुझे ये शामिल करके देगा। इसके अलावा मुझे घंटों वहाँ के घाट पर बैठना था, मुझे दो तीन तरह से घाट घूमने थे, तो ये सब मेरा अपना जो सपना था वो शायद कोई टूर कंपनी मुझे ना दे पाए। ये मैंने अपनी ही योजनाओं में इसको मैं कर पाई।
जी। आप जो मोड ऑफ ट्रांसपोर्ट है वो क्या इस्तेमाल करती हैं? जो भी आपको सहज रूप से मिल जाए, जैसे ट्रेन मिल जाए या फिर हवाई यात्रा है या फिर कई बार खुद ही बाइक लेके या गाड़ी लेके चली जाती हैं, किस तरह से यात्रा करती हैं आप?
सभी साधनों से करती हूँ।
हम्म हम्म।
मैं ड्राइव करती हूँ, कार में अच्छा ठीक ठाक चला लेती हूँ, तो पहाड़ी रास्तों पर भी मैंने चलाया है।
जी।
आ, मेरा एक रिकॉर्ड भी है, आ, भारत का जो भारत का या वो विश्व का ही है, आ, सबसे ऊंचा जो मोटरेबल विलेज है कॉमिक, वहाँ पर मैंने इनोवा ड्राइव करी है उसकी सड़कों पर। तो इस तरह से नैनीताल की वादियों में मैंने खूब लंबा कार ड्राइव का अनुभव लिया है। तो मैं अपनी गाड़ी से भी जाती हूँ, ट्रेन भी मुझे पसंद है। कभी अगर ऐसा हुआ कि समय की बहुत कमी और लंबा ट्रिप है तो मैं फ़्लाइट भी करती हूँ, पर हाँ फ़्लाइट से जाना मैं कम पसंद करती हूँ क्योंकि अभी बहुत यात्राएँ करनी है तो मैं थोड़ा सा इकोनॉमिक माध्यम चुनना ज़्यादा ठीक समझती हूँ।
एक महिला जो Solo Traveller होती है उनके सामने भारत में क्या चुनौतियाँ हैं? जब आप वाराणसी के घाट पे अकेली बैठती हैं तो कई जोड़ा आँखें आपको ऐसा लगता है कि घूर रही हैं क्योंकि हमारे यहाँ सहज नहीं है।
जी। जी। जी।
किसी लेडी को अकेले बाहर से आई हुई लेडी को घूमते हुए देखना अभी भी हम लोग बहुत सहज नहीं है।
जी।
तो क्या भारत के अलग अलग हिस्सों में आपके अनुभव इस बात को लेके अलग अलग रहे हैं?
मेरे अनुभव सब जगह एक जैसे रहे हैं कि अगर मैं अपनी गरिमा में हूँ, मैं अपनी सीमाओं में हूँ, मेरे चेहरे पर अगर दूसरों के लिए सम्मान है, मैं अपने आप में सच पर हूँ, तो मुझे सब जगह बहुत अच्छा व्यवहार मिलता है। और मैंने तरह तरह के अनुभव लिए, जैसे मैं होली पर ब्रज, इस बार मैं होली मैंने ब्रज में मनाई, वो भी मेरा सोलो ट्रिप था। लोग एकाएक हिम्मत नहीं करते, हुड़दंग बहुत होता है, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं हुआ कि किसी ने मेरी तरफ आँख गलत नज़र से उठा के देखी हो। मैं अकेले उस भीड़ में आराम से घूमती रही। पूरा मैंने होली का त्यौहार इस बार वृंदावन, मथुरा, नंदग्राम, गोकुल, इन सब में बिताया। तो मैं बहुत अपने आप को सुरक्षित महसूस कर रही थी। लोगों की नज़र अगर मुझ पे थी तो मदद के लिए थी, न कि किसी भी तरह से उनकी नज़र में मुझे कुछ गलत दिखा। और डर बहुत ज़्यादा मीडिया ने या हमारे पूर्वाग्रह से हमने एक बहुत बड़ा डर पैदा कर लिया है, ऐसा कुछ नहीं है। भारत महिला यात्रियों के लिए बहुत सुरक्षित है और आज तक मेरा कोई भी ऐसा कड़वा अनुभव नहीं रहा जिससे मैं कह सकूँ कि महिलाओं को अकेले नहीं जाना चाहिए।
जी, जब आप डेस्टिनेशन पे पहुँचती हैं, बहुत सारे डेस्टिनेशन आपके होंगे, लेकिन जैसे पहले डेस्टिनेशन पे आप पहुँची यात्रा की किसी लेग में, तो वहाँ रुकने के लिए लॉजिंग वगैरह के लिए आप क्या उसी वक्त एक्सप्लोर करती हैं या पहले से ऑनलाइन बुकिंग वगैरह करवाती हैं?
जी। इसमें दो तरीके रहते हैं। या तो अगर वहाँ पर मेरा अच्छा संपर्क है तो मैं चाहूँगी कि हाँ मुझे जाते ही ठहरने के लिए जगह मिल जाए। अगर वहाँ कोई ऐसा व्यक्ति है जो मेरी पसंद को समझ सकता है और वैसी तैयारी मेरे लिए रख ले, तो हाँ ज़ाहिर है मैं जाते ही एक बार आराम से रुकना पसंद करती हूँ। कई जगह ये किया है कि मैंने जाके ही होटल ढूंढा है और एक दो बार क्योंकि ऐसा भी हो गया कि मैंने बुक करा लिया लेकिन मेरी पसंद का नहीं निकला वो। मैं अक्सर जिस जगह जा रही हूँ उस लक्ष्य के आसपास ठहरना ज़्यादा पसंद करती हूँ। जैसे गिरनार गए तो मैं गिरनार की बिल्कुल तलहटी के पास ठहरना ज़्यादा पसंद करती हूँ ताकि मैं तीन चार चक्कर काट के वहाँ का माहौल देख सकूँ। तो
जी, मुक्ता, आप जैसे घूमने जाती हैं तो आपका उद्देश्य क्या रहता है? क्या वहाँ की कल्चर, वहाँ के लोगों के रहन सहन को, वहाँ की भाषा, वहाँ के फूड को एक्सप्लोर करना, क्या क्या आप अनुभव करने के लिए जाती हैं?
जी। हाँ, बहुत सारे उद्देश्य रहते हैं।
जी।
एक तो अपनी रोज़मर्रा की ज़िंदगी से थोड़ा अलग निकलना। बाहर जैसे अनुराधा बेनीवाल की किताब में एक लाइन है कि ये दुनिया बहुत सुंदर है, इसे देखना ज़रूर। हम अपने घर पे बैठे बैठे सिर्फ पढ़ते हैं कि ये समुद्र इतना सुंदर है, ये पहाड़ इतना ऊंचा है, ये रेगिस्तान इतना विशाल है, पर ये सब बातें आंखों से देखने का अनुभव बिल्कुल अलग रहता है। तो वहाँ का फूड भी मैं बिल्कुल एक्सप्लोर करती हूँ। जैसे मैं बहुत फूडी नहीं हूँ, लेकिन मैं थोड़ा थोड़ा चख के भी एक बार किसी जगह की प्रसिद्ध चीज़ें चखना पसंद, खाना पसंद करती हूँ। इसके अलावा वहाँ के लोगों से मिलती हूँ, कोशिश करती हूँ कि किसी एक परिवार में मुझे एक लंच या डिनर या एक ब्रेकफास्ट मिल जाए। उस बहाने जो बातचीत होती है उससे मैं बहुत कुछ उसमें से निकाल लाती हूँ।
तो ऐसा हर बार होता है कि जहाँ भी आप गई हैं तुरंत आपकी जान पहचान हो जाती है और वो आपको लंच या डिनर पे इनवाइट कर लेते हैं, ऐसा होता है अक्सर?
जी। जी अ, मेरा एक बहुत बड़ा ग्रुप है जिसको मैं फॉलो करती हूँ, घुमक्कड़ी जिंदाबाद।
हम्म हम्म।
उसमें करीब सत्तर हज़ार सदस्य हैं।
हम्म।
तो पहला स्टेप ये रहता है कि मैं किसी यात्रा के कुछ दिन पहले, क्योंकि मैं ऐसा मानती हूँ कि एग्जैक्ट डेट्स बताना ज़्यादा ठीक नहीं है, तो मैं कुछ दिन पहले उसके बारे में डालती हूँ, तो उससे मुझे कई सारी जानकारियाँ मिल जाती है और कोई एक परिवार ऐसा निकल आता है जहाँ पर मेरा लंच, डिनर या ब्रेकफास्ट सेट हो जाता है।
उदयपुर के बारे में मैं आपसे जानना चाहूँगा।
जी।
उदयपुर को जब भी हम गूगल करते हैं तो उसके चार पांच जो डेस्टिनेशंस हैं, झील हो गई दोनों और फिर सिटी पैलेस, जगदीश मंदिर, तमाम जो ट्रैवल साइट्स हैं इन पर यही चीज़ें दिखती हैं।
जी।
लेकिन उदयपुर इनसे बहुत ज़्यादा है और बहुत ज़्यादा इसमें डेप्थ है।
बहुत ज़्यादा है। जी।
तो उदयपुर में अगर कोई उदयपुर का ही आदमी एक्सप्लोर करना चाहे और ये समझ ले कि उदयपुर तो हमारा देखा भाला है, इसमें क्या नई चीज़ है, गणगौर घाट सब लोग जाते हैं, हम भी चले गए हैं, उदयपुर में ऐसी कौन सी जगह हैं जहाँ पर जाना चाहिए हर एक को और एक्सप्लोर करना चाहिए?
जी। जी।
आप कहाँ कहाँ ऐसी जगह गई हैं जहाँ पर आमतौर पर टूरिस्ट भी नहीं जाते, न यहाँ के लोग जाते हैं?
जी। उदयपुर में हम अरावली का खैर एक पूरा घेरा बना हुआ है और उसमें नीमच माता, करनी माता, ये सब लोग चढ़ते हैं। इसके अलावा तितरड़ी की तरफ गुप्तेश्वर महादेव है, वो मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है। ज़्यादातर पर्यटकों को ये नहीं मिल पाता यहाँ जाना, पर वहाँ बहुत सुंदर चढ़ाई के बाद एक बड़ी अच्छी गुफा के अंदर एक मंदिर है, तो ये जगह मेरी बहुत पसंद की है। इसके अलावा हम अगर पिछोला झील के किनारे की बात करें तो वहाँ कुछ आगे जाकर एक कालका माता मंदिर है, जो वहाँ मिलिट्री के जो लोग हैं वो उसकी देखभाल करते हैं और बड़ा अनुशासित, बड़ा साफ़ सुथरा सा मंदिर है और उसके लिए आम जनता के लिए एक अलग रास्ता है, वो थोड़ा मुश्किल है। उस पर होकर जाने से हमें गोवर्धन विलास, वहाँ से सारी झीलों का एक मिला जुला नज़ारा वहाँ से मिलता है।
कई जगह
और आसपास उदयपुर के अगर नगरीय सीमा से बाहर जाएँ तब भी काफ़ी जगह हैं एक्सप्लोर करने के लिए?
जी, उदयपुर के बाहर निकलते ही हम अगर गाँवों की तरफ रुख करें तो अलसीगढ़ एक ऐसी जगह है, हो सकता है मैं अलसीगढ़ पे जल्दी ही एक आर्टिकल लिखूं, क्योंकि पहली बार मैंने जाना कि उदयपुर में अलसीगढ़ एक ऐसी जगह है जहाँ का पानी दो दिशाओं में प्रवाहित होकर उसमें से एक धारा अरब सागर में जाकर मिल रही है और एक बंगाल की खाड़ी में जाकर मिल रही है।
जी।
मैं अभी तक इसके उसका पूरा पाथ मुझे ठीक से मालूम नहीं था, उस पर मैं थोड़ा सा खोजबीन कर रही हूँ। पर हाँ, ये तय है क्योंकि उसकी जो धाराएँ हैं वो दो अलग अलग समुद्रों में जाकर मिल रही, इतनी खूबसूरत, और वो इतनी खूबसूरत जगह है कि वहाँ जाकर आने का मन ही नहीं करता।
उदयपुर की सारी लोकेशंस पिक्चर पोस्ट कार्ड है।
जी।
भारत में उदयपुर जैसी जगह आपको कौन सी दिखी जहाँ पर सारे नज़ारे ऐसा लगता है कि इसको कैमरे में कैद कर लें?
उदयपुर के अलावा मुझे सिक्किम बहुत पसंद आया। वहाँ जाकर मुझे, जहाँ जाकर मुझे लौटने का मन ना करे एक बार, उस जगह को मैं मानती हूँ कि ये बहुत ज़्यादा सुंदर है।
जी। मुक्ता, भारत के तमाम कोने कोने में आप जा चुकी हैं, कोई ऐसी जगह जो इस बार की यात्रा में आपने प्लान कर रखा है कि भाई इस बार मुझे वहाँ जाना है, क्योंकि भारत तो विशाल देश है देश है और एक जीवन में इसे पूरा नहीं घूमा जा सकता, तो आपके लिए अगला पड़ाव कौन सा हो सकता है?
जी। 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 जी, अगले पड़ाव की वैसे मैंने पूरे साल की लिस्ट फेसबुक पे जारी कर रखी है ताकि लोगों को बता देने से हम थोड़ा सा कमिटमेंट में आ जाते हैं कि हमने कह दिया है तो जाना चाहिए।
बना रखी है।
पर हाँ, जम्मू कश्मीर मेरी लिस्ट में है अगला पड़ाव।
हम्म।
इसके अलावा मैं कोंकण रेलवे से एक लंबी रेल यात्रा करना चाह रही हूँ जिसमें जो बहुत सारे टनल्स और बहुत सारे ब्रिजेस वाला जो एक पूरा पाथ है वो मैं कवर करना चाह रही हूँ। और इसके अलावा एक विदेश यात्रा इस बार मेरे योजना में है, इंडोनेशिया, बाली। ये मेरा जी।
जी बिल्कुल। जो महिलाएँ या लड़कियाँ घूमना चाहती हैं, क्योंकि घूमना हमारे मूल स्वभाव में है, हम एक्सप्लोर करना चाहते हैं, हमारे हमारे भीतर एक जिज्ञासा की प्रवृत्ति है, तो उदयपुर की लड़कियाँ भी खूब घूमना चाहती हैं आपकी तरह, तो उनको आप क्या सलाह देना चाहेंगे?
जी, जी। जी हाँ। हाँ जी।
क्योंकि मन में चीज़ें दबी रह जाती हैं, उनको लगता है कि शायद नहीं कर पाएंगे हम, इतना आसान नहीं है, तो क्या घूमना बहुत आसान होता है?
जी।
चूँकि आपने कई साल काम करते हुए घूमा है, तो ये जो तमाम सवाल होते हैं उन सवालों का एक साथ जवाब आप दे दीजिए।
जी। जी हाँ, घूमने में सबसे बड़ी बाधा ऐसा माना जाता है कि धन है, लेकिन धन घूमने में बहुत बड़ी बाधा नहीं है, क्योंकि आप चाहें तो उसका इकोनॉमिक तरीका ढूंढ सकते हैं, आप बहुत सस्ती यात्राएं कर सकते हैं। सबसे बड़ी बाधा है डर। डर भी किससे? पुरुषों से। महिलाओं को पुरुषों से डर है। मैं उनको यही समझाती हूँ, मेरी फ्रेंड्स भी मुझे कई बार पूछती है तो मैं उनको यही कहती हूँ कि आप एक तरफ जिनसे डर रही हैं वो आप अखबार में, टीवी पर, सीरियल्स में देख रही हैं, आप उन पुरुषों को थोड़ी देर के लिए भूल जाइए, आप अपने घर के लोगों को देखिए, आप अपने पिता को देखिए, भाई को देखिए, अपने चाचा को देखिए, अपने जो कॉलेज के आपके कलीग्स हैं उनको, जो क्लासमेट्स हैं उनको देखिए। क्या आप में, आपको उनमें कोई असुरक्षा दिखती है? अगर नहीं दिखती तो वो सारा जो एक फेक इमेज बनी हुई है उसको भूल कर आप बिल्कुल निश्चिंत होकर यात्राओं पर जाइए।
ट्रैवल लाइट करने को कहा जाता है, जब भी आप घूमने जाएँ तो वज़न यानी अपने दिमाग को भी हल्का रखें और जो माल असबाब आप लेके चलते हैं उसको भी कम से कम लेके चलें।
जी। बिल्कुल।
ये जो रूल है इसको किस तरह से हम फॉलो कर सकते हैं, किस तरह से इस रूल को अमल में ला सकते हैं?
जी। अ, हमें उसके लिए लिस्ट बनाना सबसे बेहतर तरीका है कि जो बहुत ज़रूरी चीज़ें हैं सिर्फ़ उनको लें, कपड़ों का वज़न कम रखें, बहुत ज़्यादा ड्रेसेस ना लें। और इसका एक तरीका मैंने ये भी निकाल रखा है कि बहुत बहुत दिन पहले पैकिंग नहीं करना, उससे हम उसमें चीज़ें जोड़ते चले जाते हैं। मैं 1 या 2 घंटे पहले ही पैकिंग करती हूँ। मुझे पता है कि सिर्फ़ मुझे मोबाइल, मेरा आधार कार्ड और मेरे जो भी टिकट्स हैं हार्ड कॉपी वो रखना ज़रूरी है। इसके अलावा कोई भी चीज़ छूट गई तो मुझे कोई दिक्कत नहीं होगी। सिर्फ़ अपना जो टॉयलेटरीज़ हैं और ज़रूरी 1-2 ड्रेसेस हैं, शूज़ सही चाहिए ट्रैकिंग।
जी, एक दो ड्रेसेस में काम चल जाता है क्योंकि आजकल जो हम लोग घूमते हैं, बहुत सारे लोग इसलिए घूमते हैं ताकि सोशल मीडिया पे उसको शेयर कर सकें।
जी।
हमारी सारी इमेजेस जो हैं वो इंस्टा रेडी होनी चाहिए।
<laughs> जी।
तो एक तो ड्रेस से काम चल जाएगा।
हाँ, चल जाएगा। उसमें थोड़ा-सा <laughs> हिडन ट्रिक ये है कि 1-2 चीज़ें वहाँ जाकर जो लेते हैं, वहाँ की कुछ पर्टिकुलर जैसे टी-शर्ट्स मिलते हैं।
हाँ हाँ।
जैसे मैं उज्जैन गई, अब वहाँ जो महाकाल वाला टी-शर्ट पहन के घूमने का आनंद है, वो मेरे यहाँ से ले ले गए लाल पीले टी-शर्ट्स में नहीं है।
जी जी बिल्कुल।
तो एक आध चीज़ वहाँ से ले लेते हैं और जैसे जीन्स कॉमन हो गई, टी-शर्ट्स या टॉपर्स बड़ा जी, उससे वज़न कम हो गया और आप टॉपर्स या टी-शर्ट्स बदलते जाएँ तो उससे जो आप कह रहे हैं इंस्टा इमेजेस वाली बात वो पूरी हो जाती है।
हम्म हम्म। एक ही जीन्स को आप कई दिन तक पहन सकते हैं, तो इससे आपका वज़न तो हल्का हो ही गया। <laughs> उसके अलावा चूँकि इमेज की बात है और इमेज हमारी यादों को सहेजने में मदद करती है, तो कैमरा अच्छी क्वालिटी का अगर आपको फ़ोटोग्राफी का शौक़ है तो ले जा सकते हैं या फिर मोबाइल से ही काम चला लें।
मोबाइल से काम चल जाता है।
अच्छी, लेकिन कैमरा अच्छा होना चाहिए, आजकल अच्छे आ जाते हैं।
हाँ, हाँ, हाँ।
उसके अलावा और क्या-क्या ऐसे डूज़ एंड डोंट्स हैं जो ख़ास करके लड़कियाँ और सबके लिए, क्योंकि घूमना सभी चाहते हैं, तो उनके लिए ज़रूरी है जानना।
जी। सबसे पहली शर्त है आपकी सेहत अच्छी हो। अगर आप अकेले यात्रा करने के लिए सोच भी रही हैं तो सबसे पहले आपको अपनी सेहत को सही रखना होगा, तंदुरुस्त होना बहुत ज़रूरी है। फिर आपको ये मालूम होना बहुत ज़रूरी है कि यात्राओं में खाने-पीने पर बहुत सावधानी रखनी है, क्योंकि कहीं भी ओवर ईटिंग हो गई या कुछ गलत खाने में आ गया और परदेश में अगर हम बीमार हो गए तो ये एक बड़ी समस्या बन जाता है। जो छोटा-मोटा बीमार होना अपने शहर में साधारण सा है, वो वहाँ एक बड़ी समस्या, एक झमेला बन जाता है। तो तंदुरुस्ती पहली शर्त है।
जी, कई लोगों का ऐसा मानना है कि यात्राएँ हम कर रहे हैं तो साथ में एडवेंचर का पुट भी होना चाहिए।
जी।
जैसे आप लेह जा रहे हैं तो बाइक से मनाली से लेह वाले हाईवे पे ही जाएं।
जी।
अ, क्या ये ज़रूरी है या फिर आपको जो सहज और सुविधाजनक लगता है वही आप करें?
नहीं, एडवेंचर अच्छा है, मुझे भी पसंद है, लेकिन उसकी एक तो पहले पूरी जानकारी होनी चाहिए। अचानक कूद पड़ने के पक्ष में नहीं हूँ मैं। पूरी जानकारी, खूब सारे वीडियोज़, जैसे मैं कहीं भी जाती हूँ तो उसके जितने वीडियोज़ अवेलेबल है देखती हूँ मैं जानकारी के लिए, तो उससे बहुत मदद मिलती है। एक माइंड मेकिंग हो जाती है कि वहाँ क्या करना है, क्या नहीं करना है।
जी, और मुक्ता एक चीज़ है कि जैसे भारत में अब हाईवेज़ खूब जगह जगह जाल सा बिछ गया है, तो अब आप मानती हैं कि लड़कियाँ अगर अकेले बाइक पे भी यात्रा करने जा रही हैं या फिर कार लेके जा रही हैं तो अब ज़्यादा सुविधाजनक है और ट्रैवलर के लिए थोड़ा सा फ्रेंडली माहौल बन गया है।
जी। जी। बिल्कुल, बिल्कुल। हम आराम से रास्ता ढूँढना बहुत आसान हो गया है मैप के ज़रिए और रास्ते वाक़ई रास्ते अच्छे होने से ट्रेन्स की कनेक्टिविटी बहुत अच्छी हो गई है, तो हर तरह से यात्राएँ सरल तो हुई हैं।
भारत में आपकी देखी हुई जगहों में से अद्भुत ऐसी जगह जो आपको विलक्षण लगी हो, आपको लगी हो कि यहाँ बार बार जाया जा सकता है, वो कौन कौन सी जगह आपको लगी हैं?
जी।
जैसे सिक्किम का आपने ज़िक्र किया, लेकिन सिक्किम के अंदर भी ऐसी कौन सी जगह है जो आपको बहुत अपील करती है, जो लगातार आपका पीछा करती है, आपके सपनों में आती है बार बार?
जी। जी, मैं नाथुला पास गई थी, वो जगह मैं कभी नहीं भूलती, क्योंकि हम गए थे तब खाइयों का कोई मतलब गहराई का अंत नहीं था।
हम्म।
मैं देखती ही चली जा रही हूँ, खाइयाँ इतनी गहरी हैं और लौटते समय वो सारा ही बादल से भर गया था, मतलब हम हैं और बादल हैं। मेरे पास वाला भी व्यक्ति मुझे बहुत साफ नहीं दिख रहा, इतने बादल। तो वो मुझे एक बहुत ही विलक्षण लगा था।
इस तरह के रास्तों पे आपने खुद गाड़ी चलाने की हिम्मत अभी तक कर पाए हैं आप? अब आप सहजता से चला लेती हैं?
जी, अब मैं चला सकती हूँ।
वाकई ये बड़ी उपलब्धि है।
जी।
तो अब ये पूछना बहुत ज़रूरी होगा, हम पीछे जाना चाहेंगे कि जो वॉन्डर बग है वो आपको कब और कैसे काटा?
जी।
मतलब ऐसा सब लोग नहीं करते हैं कि आप हर पंद्रह बीस दिन में अपना बैग उठा के चल पड़ते हैं और अकेले ही।
जी। जी।
तो अकेले यात्रा करने की शुरुआत कब हुई? और वैसे घूमने की और आपके मन में जो एक अभिलाषा होती है कि हम बाहर जाएँ एक्सप्लोर करने की, वो कब से हुई?
जी। जी, इसकी दो अलग-अलग कहानियाँ हैं, एक घूमने की शुरुआत, एक ट्रैकिंग की शुरुआत। एक बार मैंने अपना व्हाट्सएप स्टेटस ऐसे ही लगा दिया, शौक-शौक में हम कुछ लिख देते हैं, तो मैंने उस पर लिख दिया कि 11 लेक राउंड्स और 21 ट्रैकिंग्स। मैं फतेह सागर झील का पूरा राउंड काटती हूँ, ऐसे ही वर्कआउट के तौर पे, एट पॉइंट फाइव किलोमीटर है ये। तो
तो रनिंग में या फिर बाइक साइकिल?
नहीं, नहीं, पैदल, वॉकिंग, ब्रिस्क वॉक।
पैदल। जी। जी।
तो ये मुझे शौक था, तो उन दिनों मुझे लग रहा था कि मैं 11 दिन लगातार करूं, क्योंकि उसमें ऑल्टरनेट हो जाता है, कभी गैप आ जाता है। तो मैंने 11 दिन का एक कमिटमेंट लिया और 21, तो उन 21 में मुझे था कि मैं शायद 11 बार नीमच माता चढ़ लूँगी और 10 बार करनी माता चढ़ लूँगी, ऐसा कुछ दिमाग में था। फिर मैंने जब एक एक बार दोनों चढ़ा तो मुझे लगा मैं और चीज़ें ढूंढती हूँ, फिर पता चला गुप्तेश्वर महादेव भी है। तो इस तरह से कुछ यात्राएं उदयपुर में हो गई। फिर मुझे ये जोश चढ़ गया कि मैं 21 अलग-अलग करूँ, तो मैंने आसपास ढूंढना शुरू किया। तो ऐसा करते करते वो तो 21 की गाड़ी जो शुरू हुई वो तो 50 पे जाके अटकी, फिर तो मुझे मिलते ही चले गए। तो एक तो ट्रैकिंग का ये सफ़र था।
सोलो ट्रैवलिंग का ऐसा था कि सबसे पहले मैं और मेरी एक दोस्त मीनाक्षी, हम दोनों को घूमने का बड़ा शौक़ है। और मेरे पति जो हैं वो चिकित्सक हैं तो बहुत बिज़ी रहते हैं। गर्मियों की मेरी छुट्टियाँ और उनका अति व्यस्त समय, ये दोनों साथ साथ आते हैं। तो मैं बहुत सालों तक कहती रही कि अपन कहीं घूमने चलें, उनका कभी सेट हुआ नहीं। फिर आखिर में एक बार मीनाक्षी और मैंने जोधपुर की यात्रा करी, मेहरानगढ़ हम जाके आए। तब हम दोनों ही थोड़ा डरे हुए भी थे, पर हमको लगा कि चलो चलते हैं, कुछ तो अच्छा ही होगा। उससे थोड़ा खुले। फिर आकर मैंने गुजरात में गब्बर हिल्स, अंबाजी के पास में जो गब्बर हिल्स हैं, वहाँ का पहला सोलो ट्रिप वहाँ किया। हालाँकि उसे हंड्रेड परसेंट सोलो नहीं कह सकती क्योंकि मैं टैक्सी लेके गई थी तो ड्राइवर मेरा परिचित था और इस तरह से। लेकिन उसके बाद जब मैं नैनीताल गई, वो मैंने असल में सोलो ट्रिप उसे कहती हूँ, मैं घर से बिल्कुल अकेली ही निकली और अकेली ही लौटी। तो इस तरह से धीरे धीरे खुलती गई।
जी बिल्कुल। और मुक्ता व्यास, हम शुक्रिया कहेंगे आपको कि आप सोलो ट्रैवलर होकर के हमारे साथ अच्छे अच्छे अनुभव आप शेयर कर पाएँ और आपकी तमाम अगली यात्राओं के लिए खूब सारी शुभकामनाएँ।
जी। जी।
सुखद यात्रा की स्मृतियाँ लेकर आप लौटें और उन यात्राओं को आप चाहे किताब के रूप में, चाहे सोशल मीडिया पर, चाहे हमारे साथ चित्रों के ज़रिए आप शेयर करते रहें।
जी धन्यवाद। जी।
आपको खूब शुभकामनाएँ।
जी धन्यवाद।